एक बार फिर आपके सामने एक नई प्रेजेंटेशन लेके हाजिर हैं। टॉपिक जो है यूनाइटेड स्टेट्स की हिस्ट्री के हवाले से है और मैंने जो टॉपिक चुना है वो CSS के अंदर आने वाले एक सवाल जो कि CSS के जो पाकिस्तान के अंदर होने वाले एग्ज़ाम के अंदर फरवरी 2021 के अंदर पूछा गया और ये रिलेट करता है expansion of USA from 13 to 50 states 1776 से 1959 तक की टाइमलाइन है। हम इसको देखेंगे कि पहली तेरह रियासतें सत्रह सौ छिहत्तर के अंदर यूनाइटेड स्टेट्स को बनाना शुरू करती हैं और आज जो है वो पचास रियासतों तक अमेरिका किस तरीके से पहुंचा, ये एक्सपेंशन, ये बढ़ोतरी किस तरीके से हुई। सवाल जो आया वो बड़ा यूनिक आया और ये सवाल था कि American Sense of destiny के बारे में आप क्या जानते हैं। सवाल जो है बेसिकली ये लीड करता है towards the this term manifest destiny. Manifest destiny असल में American Sense of destiny का ही दूसरा नाम है और ये Manifest Destiny और westward Expansion ये दोनों कड़ियां एक दूसरे से मिली हुई हैं, एक ही स्टोरी की दो जो है वो किस्तें या दो पार्ट्स हैं। ठीक है जी, तो हम जो है Manifest Destiny और westward Expansion को फोकस करेंगे तो हमें American Sense of destiny के बारे में खुद ब खुद समझ आ जाएगा। चलिए जी, चलते हैं टॉपिक की तरफ। मैं हूं मोहम्मद नौफल सफ़ान, ब्लॉग Sir Nofil's Academy, और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। 1845 के आसपास जो है वो न्यू न्यूयॉर्क के एक जर्नलिस्ट थे John O’ Sullivan, उन्होंने जो है वो एक अखबार था जिसका नाम था The Democratic Review, उसके अंदर एक आर्टिकल के अंदर सबसे पहले इस टर्म को यूज़ किया और यूं जो है ये टर्म Manifest Destiny, ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया था उन्होंने, Manifest Destiny. अब ये Manifest Destiny क्या 1845 में ये लफ्ज़ ईजाद हुआ? नहीं जनाब, ये इससे पहले से मौजूद था। नाम इसको Manifest Destiny 1845 में मिला। ठीक है जी, दोनों चीज़ें एक ही हैं। आगे चलते हैं। तो ये Manifest Destiny क्या था? कहता है it is the idea that God had determined America should stretch from East Atlantic coast to Pacific. तो कहता है कि ये एक ऐसा आइडिया था जिसके तहत लोगों के अंदर, अमेरिकन्स के अंदर उस ज़माने में, यानी कि 19वीं सदी के आगाज़ से ही, यानी कि 1801 1802 की बात कर रहा हूँ, आगाज़ ही से ये बात तय हो गई थी। और ये कहते थे कि खुदा का इशारा, अमेरिका अमेरिकन्स हैं, इनको जो है वो फैलना है और पूरी लैंड के ऊपर फैलना है, कॉन्टिनेंट के एक साइड से दूसरी साइड, यानी कि जो है वो अटलांटिक से Pacific ओशन की तरफ जाना है। इसको वो कहते थे कि खुदा का इशारा है। कहता है it is the idea that United States destined by the God. America के जो पूरा कॉन्टिनेंट है इसमें कैपिटलिज्म और डेमोक्रेसी को फैलाना जो है वो अमेरिकन्स की जिम्मेदारी है। ठीक है जी, अब ये अब इसको देखते हैं कि किस तरीके से कहानी शुरू हुई। कहता है कि आबादी के बढ़ने और अमेरिका में हिजरत करके आने वालों की मुसलसल तादाद में इजाफे से नई ज़मीनों की तलाश, अब नई यूनाइटेड स्टेट की तेरह रियासतों की ज़रूरत थी। सत्रह सौ छिहत्तर के अंदर अमेरिका बन जाता है, बाद ही अमेरिका की ये शेप आपके सामने तेरह रियासतों की सूरत में आती है, यानी कि इब्तदाई तौर पे तेरह रियासतें एका करके जो है, ये देखिए आज का अमेरिका ये है पूरा, इसमें जो रेड हिस्सा है ये जो है ये आज उस ज़माने का अमेरिका है 1776 का। इन्होंने सोचा कि ये अमेरिका को मज़ीद फैलना चाहिए। और ये पैसिफिक ओशन, अगर आप मेरे एरो को देखें तो ये पैसिफिक ओशन है और ये अटलांटिक ओशन है और ये पूरा का पूरा आज का मौजूदा अमेरिका है। जब अमेरिका बना था तो ये रेड वाली रियासतें, ये अमेरिका था। तो इनको इन इन लोगों ने तय किया कि अब हम वेस्टवर्ड, ये अमेरिका का मगरब या वेस्ट है, तो ये अमेरिका ने कहा कि अमेरिकन ने कहा कि हम वेस्टवर्ड पूरे अमेरिका पे फैल जाएंगे। उस वक्त तय हुआ, उस वक्त तक ये हुआ नहीं था, लेकिन देखिए जो उन्होंने सोचा वो करके दिखाया। तो ये जो है वो westward Expansion कहलाता है। तो आगे देखते हैं कि किस तरह से westward Expansion हुआ। कहता है कि नॉर्थ का हिस्सा अभी ब्रिटिश के पास था। देखिए ये वो हिस्सा था जो अभी मैंने आपको दिखाया कि तेरह रियासतें जो है इस जगह पे मौजूद थी और ये तेरह रियासतें रुकी हुई थी। अपाल अपाल्चियन माउंटेन्स कहलाते हैं। ये एक कुदरती यहाँ पे पहाड़ी सिलसिला है जिसके इस साइड पे तेरह रियासतें थी और इसके उस साइड पे जो है यानी कि दूसरी तरफ जो है वो ब्रिटिशंस अभी भी जो है वो गलबा हासिल किए हुए थे। और इसके अलावा जो है यहाँ इसके पार जो है वो मुख्तलिफ यूरोपियन जो कॉलोनीज थी वो अभी उस वक्त भी बसी हुई थी। सत्रह सौ छिहत्तर, सत्रह सौ अस्सी के आसपास सारी तेरह रियासतें मौजूद थीं, जबकि इस साइड पे जो है वो यूरोपियन कॉलोनीज थी। ये जो ऊपर का हिस्सा आपको जहाँ मैं एरो इस वक्त घुमाता हुआ नजर आ रहा है, ये ये हिस्सा जो है वो ब्रिटिशंस के पास था, ये हिस्सा जो है वो France के पास था, नीचे का फ्लोरिडा वाला हिस्सा स्पेन के पास था। तो इस तरीके से पूरा का पूरा हिस्सा बटा हुआ। ये जो मिसिसिपी है, ये मिसिसिपी रिवर जो है वो आ रहा है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट रिवर है। और ये वो जो है वो आपको मैंने बताया था कि यहाँ पे जो है वो अपाल्चियन माउंटेन्स हैं। तो ये इस तरीके से डिवाइड हुआ हुआ था। और ये तेरह रियासतें जो ये आपको नज़र आ रही हैं, ये तेरह रियासतें हैं, ठीक है जी। इन तेरह रियासतों के ऊपर जो है अपाल्चियन माउंटेन है और ये मिसिसिपी रिवर है। तो पहला जो एक्सपेंशन होता है वो Louisiana Purchase है 1803 के अंदर, जिसके ज़रिए से अमेरिका की जो रकबा है उसके उसका साइज़ डबल हो जाता है, यानी कि जितना अमेरिका था उस वक्त उससे वो डबल हो जाता है। सत्रह सौ छिहत्तर, सत्रह सौ अस्सी और सत्रह सौ नब्बे के अमेरिका को हम अगर तीन हिस्सों में डिवाइड कर दें तो एक हिस्सा तो वो था जो उस वक्त की रियासतें थी, तेरह रियासतें। इसके अलावा ये बीच का हिस्सा जिसको कि हम वेस्टवर्ड कह सकते हैं और ये फार वेस्ट था, ठीक है जी। इसी को मैंने यहाँ पे भी एक्सप्लेन किया है ताकि आपको नजर आए कि टेरिटरीज किस तरह से डिवाइडेड है, ठीक है जी। आगे चलते हैं। अब देखिए मेन कॉज क्या था westward Expansion का, ये भी देखना जरूरी है कि westward Expansion की जरूरत क्या हो। ठीक है कि वो डिवाइन एक इशारा था, लोगों ने ये तय किया कि ये खुदा की तरफ से एक इशारा है कि हमें वेस्टवर्ड जो है एक्सपेंड करना है, लेकिन आखिर मेन दुनियावी वजह क्या हुई? तो दुनियावी वजह जो थी, यूएस के अंदर पॉपुलेशन का बूम हुआ था। देखिए बर्थ रेट इतना ज़्यादा बढ़ गया था कि जिसकी वजह से सिर्फ 50 साल के अरसे में जो है वो आप देखते हैं कि जो लोग 5 मिलियन पीपल अमेरिका में बसते थे वो 23 मिलियन पीपल हो गए, यानी कि अगर जो 50 लाख लोग थे वो 2 करोड़ 30 लाख आदमी जो है वो 1850 में रह रहा था, ठीक है जी। आगे चलते हैं। अब ये रैपिड जो ग्रोथ हुई पॉपुलेशन की, इसकी वजह से इकोनॉमिकली भी अमेरिका को बहुत सारे डैमेजेस जो हैं वो देखने पड़े। 1819 के अंदर एक इकोनॉमिक डिप्रेशन आता है, इसके साथ साथ अठारह के अंदर भी इकोनॉमिक डिप्रेशन आता है, जिसकी वजह से लोग अब नई इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ को तलाशने के लिए वेस्ट वर्ल्ड की तरफ जाने की जो है वो कोशिश कर रहे थे, क्योंकि अमेरिका के रहने वाले लोगों का उस वक़्त तक जो मेन पेशा था वो सिर्फ और सिर्फ जो है वो agriculture ही था। तो जाहिर सी बात है उसके लिए उन्हें मज़ीद, जब उन्हें मज़ीद कमाना था तो उन्हें मज़ीद agriculture करनी थी और मज़ीद agriculture करने के लिए उनको मज़ीद ज़मीन की ज़रूरत थी। थर्ड प्रेसिडेंट थे Thomas Jefferson, उन्होंने सबसे पहले इसको प्रमोट किया और westward Expansion का जो सबसे पहला आपको जो सीन नज़र आता है वो 1803 के अंदर Louisiana Purchase के ज़रिए से नज़र आता है, जो कि France से जो है वो प्रेसिडेंट Thomas Jefferson ने इसको परचेज़ किया था। ये मैं आगे चल के आपको डिटेल में बताऊंगा। ये सारी के सारी terminology, sense of destiny, manifest of manifest destiny या जो है westward Expansion, ये सब कुछ जो हो रहा है ये 1800 के बाद से शुरू हो गया है और जो है वो इसका जो ऑफिशियल नेम है वो 1845 के आसपास आ रहा है, लेकिन ये पहले से शुरू हो चुका था। तो 1823 के अंदर Monroe Doctrine Doctrine आ रही है और जेम्स मुनरो जो है अमेरिका के पांचवें सदर, इन्होंने Monroe Doctrine देते हुए क्या किया सुनिएगा। In 1823 Monroe invoked manifest destiny के Sense of destiny फैला हुआ है हर तरफ, और वो Sense of destiny इसी को कहा जा रहा है कि आपने फैलना जो है वो मुनरो जो है वो इस वक्त कांग्रेस के अंदर खड़े होकर, यानी कि अपनी जो लेजिस्लेचर है जिसको कि कांग्रेस कहते हैं, अमेरिका की लेजिस्लेचर का नाम जो है कांग्रेस है, खड़े होकर उन्होंने बयान दिया और उन्होंने कहा कि उन्होंने वार्न किया यूरोपियन नेशंस को कि वो अब अमेरिका के मामलात में ख़ासतौर पर westward Expansion के अंदर बिल्कुल भी अड़ेच ना डालें। अगर किसी ने भी टांग अड़ाई अमेरिका के westward Expansion में तो अमेरिका इसको जो है वो जंग तसव्वुर करेगा कि अमेरिका से आपने ऐलान जंग कर दिया है और अमेरिका जंग करेगा। तो ये Monroe Doctrine थी कि अमेरिका westward Expansion करेगा और अगर अम, जो अमेरिका का जो ये ख़ित्ता है, ये कॉन्टिनेंट है, इसमें अब यूरोपियन नेशंस की जो कॉलोनीज़ हैं उनके अख्ताम का वक्त आ गया है, यानी कि ये Monroe Doctrine थी। ठीक है जी, तो ये आगे चलते हैं। अब ये फैक्टर्स देख लेते हैं वेस्टवर्ड मूवमेंट के और क्या क्या फैक्टर्स हैं। कॉजेज तो आपने देखे, इसमें वो फैक्टर्स क्या हैं तो देख लेते हैं। तो ओरेगॉन ट्रेल कहते हैं, ओरेगॉन ट्रेल यही था जो कि मैंने आपको बताया कि agriculture के लिए लोगों ने जो है वो मिसूरी से जो है वो ओरेगॉन की तरफ जो है, यानी कि मशरिक यानी कि ईस्ट से जो है वो वेस्ट की तरफ जो है वो ट्रैवल करना शुरू कर दिया। ओरेगॉन जो है ये Pacific ओशियन का इलाका है और मिसूरी जो है ये एटलांटिक ओशियन, ये आपके सामने ओरेगॉन नज़र आ रहा है और मिसूरी जो है यहाँ कहीं इस जगह पे मिसूरी बिल्कुल ईस्टर्न पार्ट पे और ये वेस्टर्न पार्ट है, ये Pacific ओशियन है और ये एटलांटिक ओशियन है। ठीक है जी, तो आपकी समझ में तो ये जो है वो ओरेगॉन ट्रेल कहलाया। इसके बाद दूसरा फैक्टर बना मॉर्मोन्स ट्रेल जिसको कहना चाहिए। मॉर्मोन ट्रेल्स क्या था? मॉर्मोन्स दरअसल एक, एक क्रिश्चियंस का एक रिलीजियस सेक्ट था। इन लोगों को बहुत ज़्यादा सताया गया तो ये लोग भी वहाँ से निकल के और वेस्ट की तरफ चल दिए। इन्होंने कहा कि हम वेस्ट में जाके आबाद होंगे। इन्होंने भी वहाँ से जो है वो खुदा हाफिज़ कहा, वहाँ से रवाना हुए और वेस्ट की तरफ जो है इन्होंने, इनकी कौम ने जो है पूरे के पूरे माइग्रेट करना शुरू कर दिया। तो ये भी एक वजह बनी, मॉर्मोन्स की वजह से भी जो है वेस्ट की तरफ आबादी होना शुरू हो गई। फिर एक और बात हुई कि अट्ठारह सौ उनचास के अंदर कैलिफोर्निया के इलाके के अंदर गोल्ड जो है वो डिस्कवर हो गया। अब गोल्ड की तलाश में लोग सबके सब जो है वो भागे किसकी तरफ, कैलिफोर्निया। और कैलिफोर्निया कौन सा इलाका है, ये फिर वही जो ओरेगॉन वाला इलाका है, इसी के नीचे की इलाका जो है वो आप समझ लें कैलिफोर्निया का इलाका है, ये भी जो है वेस्टवर्ड है और लोग जो है वो इस तरफ को जाने लगे। और आपने अभी नक्शे के अंदर देखा कैलिफोर्निया की तरफ अब जो वेस्ट की तरफ जो है वो लोग जा रहे हैं। इसके साथ साथ एक और चीज़ ये बड़ी इंपॉर्टेंट थी कि नॉर्थ वेस्ट ऑर्डिनेंस अठारह सत्रह सौ तिरासी के अंदर आ गया और अब सत्रह सौ तिरासी के बाद से अमेरिका के अंदर मौजूद लोगों को इस बात की इजाज़त मिल गई कानूनी तौर पे कि अगर साठ हज़ार गोरे, कितने साठ हज़ार गोरे अगर मिलके रियासत बनाने की दरख्वास्त दें तो एक नई रियासत बन सकती है। रियासत जो है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका आपको एज ए रियासत तस्लीम करके आपको उसमें मर्ज कर ले। तो ये सत्रह सौ तिरासी के अंदर नॉर्थ वेस्ट ऑर्डिनेंस आया, ठीक है जी। इसने भी बहुत ज़्यादा जो है वो रियासतों के बनने में जो है वो बहुत हेल्प की। अब ये यहाँ पे आपको एक थोड़ा सा नज़र आ रहा होगा कि वो तेरह रियासतें इस तरफ आपको नज़र आ रही हैं। इसके अलावा फ्रेंच टेरिटरी आपको नज़र आ रही है जो कि Louisiana Purchase कहलाई, पहला पहला बड़ा जो परचेज हुआ, जिसके बाद जो है वो आप देखते हैं कि ये अमेरिका और ये अमेरिका दोनों मिलके जो है वो डबल अमेरिका हो गया, यानी United States of America double हो गए। तो ये आपको नजर आया। इसके अलावा ये ब्रिटिश टेरिटरी है, ये 49 पैरेलल यहाँ से बनती है, इस जगह से बाद में आगे जाके आपको नाम सुनने में आता है, वो यहाँ से ब्रिटिश टेरिटरी। इसी तरीके से ये स्पेनिश टेरिटरी है और ये स्पेनिश फ्लोरिडा है। तो ये आप इसको जहन में रखिएगा, आगे चल के मैं बताऊँगा। अब देखिए शॉर्ट टाइमलाइन ले लेते हैं, छोटी सी टाइमलाइन के किस तरीके से यूएसए का एक्सपेंशन हुआ, one by one step by step देख लेते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट है, इससे आपको सारा का सारा लेक्चर समझ में आ जाएगा, इस हिस्से को स्किप नहीं कीजिएगा। सत्रह सौ छिहत्तर ये वो साल है जब अमेरिका आज़ादी हासिल कर रहा है और तेरह स्टेट्स की जो है वो ऑर्गेनाइजेशन बन रही है। मैंने इसके अंदर दिखा दिया, टाइम की वजह से स्टिल नहीं करूंगा, आप इसको स्टिल करके खुद देख लीजिए। ये इसका मेन मैप है अमेरिका का और इसके अंदर से ये हिस्सा तेरह रियासतें। इसके बाद अगला जो है वो आपको नजर आता है कि ये सत्रह सौ तिरासी का साल आ जाता है और अमेरिकन जो है वो Britain के खिलाफ जो है रेवोल्यूशनरी वॉर को जीत जाते हैं। और रेवोल्यूशनरी वॉर को जीतने के बाद ये जो हिस्सा है, ये तो हिस्सा था तेरह रियासतें, मेरा एरो को देखिएगा, ये तेरह रियासतें थी। ये जो हिस्सा है, इस हिस्से को मैंने यहाँ पे ये आपको सामने कर दिया, ये नॉर्थ वेस्ट टेरिटरी है और ये रेवोल्यूशनरी वॉर जो सत्रह सौ तिरासी के अंदर होती है, इसको Britain से अमेरिकन जीत जाते हैं और यूं जो है ये हिस्सा भी अमेरिका को मिल जाता है। तो पहला एक्सपेंशन जो अगर ऑफिशियली देखा जाए यूएसए की टाइमलाइन के अंदर जो एक्सपेंशन हुआ, वो पहला एक्सपेंशन, इसको हम नॉर्थ वेस्ट टेरिटरीज कहते हैं, अमेरिका के साथ आ मिलती हैं सत्रह सौ तिरासी में after the winning of revolutionary war. अच्छा, अब जो है वो आप देखते हैं कि यहाँ पे आपको नज़र आता है कि ये हिस्सा, ये जो सबसे बड़ा जो एक्सपेंशन मिला westward Expansion, जिसको हम जो है वो Purchase of Louisiana कहते हैं, ये आपको ये ये पूरा का पूरा आज का यूनाइटेड स्टेट्स नज़र आ रहा है। इसके अंदर ये Louisiana Purchase है, ये होता है 1803 के अंदर। और ये किससे होता है? France से अमेरिका जो है परचेज करता है, क्योंकि नेपोलियन को उस वक्त पैसों की ज़रूरत थी। तो नेपोलियन ने अमेरिका के सदर, जो तीसरे सदर थे Thomas Jefferson, उनको पंद्रह मिलियन डॉलर्स के अंदर ये हिस्सा बेच दिया। वैसे भी France से ये काबू में नहीं आ रहा था, तो France ने जो है वो नेपोलियन ने इसको पंद्रह मिलियन डॉलर में जो है वो बेच दिया। और इस तरीके से मिसिसिपी रिवर के इर्द गिर्द जो है वो अब अमेरिका की इजारादारी हो गई, यूएसए जो है यहाँ पे हुक्मरान हो गया। पंद्रह हज़ार मिलियन पंद्रह पंद्रह मिलियन डॉलर्स में अमेरिका ने यह हिस्सा France से नेपोलियन से ख़रीद लिया। ठीक है जी, आगे चलते हैं। 1819 के अंदर जो है वो अब ये फ्लोरिडा, ये जो बिल्कुल अमेरिका का ही नीचे वाला हिस्सा है, ये जो है वो एडम ऑनेस्ट ट्रीटी कहलाती है, यानी कि जो है वो स्पेन से इन्होंने पाँच मिलियन डॉलर में ये हिस्सा भी फ्लोरिडा का ख़रीद लिया और जो है वो ये भी अमेरिका के अंदर मर्ज हो गया। मैं पढ़ देता हूँ, कहता है कि Florida from Spain Adams Adam Onís Treaty, Spain sold it in five million dollars, Spanish minister Don Luis de Onís and US Secretary of State John Quincy Adams sign the Florida Purchase Treaty. तो ये इस फ्लोरिडा परचेस ट्रीटी, जिसको आमतौर पे एडम ऑनेस्ट ट्रीटी भी कहते हैं, इसके ज़रिए से पाँच मिलियन डॉलर्स के अंदर अमेरिकन ने जो है फ्लोरिडा को भी परचेस करके अपने मुल्क के अंदर जो है वो मर्ज कर लिया। ठीक है जी, ये फ्लोरिडा। ठीक है, आगे चलते हैं। अब जो है वो पांचवी इस टाइमलाइन के अंदर जो है वो टेक्स टेक्सास का एनेक्सेशन होता है। और ये टेक्सास का एनेक्सेशन किस तरह से होता है कि the Republic of Texas, Texas got the independence from Mexico in 1836 and later joined the USA in 1845. Texas के लोगों ने मैक्सिको से जो है वो ये हिस्सा जो आपको नज़र आ रहा है, मैं एरो घुमा रहा हूँ इस वक्त, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का ये हिस्सा ऑरेंज कलर का, ये 1845 के अंदर अमेरिका से जा मिलता है। ठीक है जी, अब ये अमेरिका और मज़ीद बड़ा हो रहा है, लेकिन ये किस तरह से जा मिलता है ये सुन लीजिए। 1845 के अंदर तो ये मिलता है, लेकिन 1836 के अंदर ये होता ये है कि मैक्सिको से ये टेक्सास वाले जो हैं वो इंडिपेंडेंस हासिल करते हैं और फिर ये ख्वाहिश जाहिर करते हैं कि हम अमेरिका के साथ ज्वाइन करना चाहते हैं, और यूँ 1845 के अंदर ये अमेरिका को ज्वाइन कर लेते हैं और ये एक्सपेंशन मज़ीद बढ़ जाता है। आगे चलते हैं। 1846 के अंदर ऑरिगॉन ट्रीटी जो है वो ऑरिगॉन ट्रीटी जो है वो होती है, और ऑरिगॉन जो इलाका था ये ब्रिटिश के पास था, तो ब्रिटिश से ऑरिगॉन ट्रीटी होने के बाद जो है ये हिस्सा जो है वो अम, अमेरिका के अंदर मर्ज हो गया। मैं बताता हूँ, the United States and Great Britain signed the Treaty of Oregon on 15 June 1846, ending the 28 years joint occupancy of the Pacific North West. तो ये जो पैसिफिक नॉर्थ वेस्ट था, यहाँ ये जो असल में ये समंदर की जो है इजारादारी थी, इसके ऊपर सारा झगड़ा था और इस पे अमेरिकन्स और Britain का जो है वो एक कंबाइंड किस्म का कब्ज़ा था। तो अमेरिकन्स ने जो है वो ब्रिटेन्स को जो है वो यूँ समझ लीजिए यहाँ से मार भगाया, या यूँ कह लीजिए कि अब अमेरिकन्स इतने ताकतवर हो गए थे, ये यूएसए इतनी ताकतवर हो गई थी रियासत कि उन्होंने जो है वो इनको यहाँ से निकाल बाहर फेंका और इसके लिए जो ट्रीटी कहलाई उस ट्रीटी का नाम जो है वो ऑरेगॉन ट्रीटी कहलाया और इसके ज़रिए से 28 साल जो ज्वाइंट ऑक्यूपेंसी थी वो ख़त्म हुई और यहाँ पे भी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का जो है वो झंडा लहरा गया। ठीक है जी, अब आगे चलते हैं। सातवां स्टेप मैक्सिकन सेशन था। ये मैक्सि मैक्सिकन सेशन किस तरीके से हुआ ये देख लें। यूएस मैक्सिकन वॉर और हुई और यूएस मैक्सिकन वॉर के अंदर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका को जो है वो इसमें फ़तह हुई और ये 1848 के अंदर जो है वो ट्रीटी ऑफ गुडालुप हिडाल्गो जो है वो 1848 के अंदर होती है और इसके ज़रिए से जो है वो मैक्सिकन अमेरिकन वॉर जो है वो एंड करती है और अमेरिका जो है बिलाखिर जो है वो मैक्सिको के इस इलाके के ऊपर कब्ज़ा करने पे, अपना झंडा लहराने पे कामयाब हो जाता है। और यूँ जो है ये हिस्सा भी जो है वो जो इस वक्त मैं आपको एरो में दिखा रहा हूँ, ये हिस्सा भी जो है वो आपको नज़र आता है कि अमरीका के साथ मर्ज हो गया। आखिर में आठवां जो लास्ट जो है वो इसके अंदर जो सेशन है वो ये गेट ये गैट्सडन परचेज कहलाता है। गैट्सडन परचेज जो है वो अठारह सौ तिरपन के अंदर ये इलाका जो है गैट्सडन परचेज के अंदर अमेरिका के पास आ गया। ये भी इसके अंदर जो है वो न्यू मैक्सिको और एरिजोना जो है नज़र आता है कि अमेरिका के साथ मिल, मिल जाता है ये गैट्सन परचेज। देखिए यूँ जो यूनाइटेड स्टेट्स 1790 तक सिर्फ 13 स्टेट्स पर मुश्तमिल था, 1821 में 24 रियासतों की टेरिटरी बन चुका था। 1861 के आते आते यूनाइटेड स्टेट्स 34 रियासतें हो चुकी थी। इनमें से 19 रियासतें free states थी और 15 Slave states थी। अभी देख लेते हैं कि फ्री और ये Slave states का क्या चक्कर है। कहता है जैसा कि इन रियासतों को दो हिस्सों में तकसीम किया गया था, एक free states का ग्रुप था और दूसरा Slave states का ग्रुप था। यहाँ ये समझ लीजिए कि 1850 और इसके आगे के दौर में यूनाइटेड स्टेट्स एक ऐसा मुल्क बन चुका था जहाँ दो तरह की रियासतें थी। एक स्लेव रियासतें थी जिनको Slave states कहते थे, यानी कि स्लेवरी यहाँ पे कानूनी थी और आप यहाँ पे गुलाम रख सकते थे। दूसरी तरफ ये free states जो है ये ये वो रियासतें थी, ये ये देख सकते हैं यहाँ पे स्लेवरी जो है वो इलीगल थी, ये free states थी, यहाँ पे आप किसी को गुलाम नहीं बना सकते थे। यानी अमेरिका का नॉर्थ हिस्सा जो है वो ऊपरी हिस्सा जो था अमेरिका का वो एंटी स्लेवरी था और निचली हिस्सा जो साउथ हिस्सा था वो जो है वो स्लेवरी के हक में था। यही वजह थी कि अमेरिकन सिविल वॉर लगती है और 1861 से 1865 तक ये सिविल वॉर के बाद अमेरिका में बिलाखिर स्लेवरी का खात्मा हो जाता है। अठारह में वेस्ट वर्जीनिया 35वीं रियासत के तौर पर यूएस को ज्वाइन करती है। यानी कि अब मैं बात आपको बता रहा हूँ, जब सिविल वॉर ख़त्म हो जाती है उसके बाद जो है वो अठारह में वेस्ट वर्जीनिया था, ये भी जो है पैंतीसवीं रियासत के तौर पर यूएसए को ज्वाइन कर लेता है। इसी तरह अठारह एटीन के अंदर जो है वो नेवाडा, नेब्रास्का, कोलोराडो, नॉर्थ डकोटा और साउथ डकोटा भी जो है वो इसका हिस्सा बनते चले गए। वॉशिंगटन को भी याद रखें, जनरल नॉलेज 1889 में यूएस का हिस्सा बन रहा है ऑफिशियली। कहता है 1912 में न्यू मैक्सिको और एरिजोना यूएसए को ज्वाइन किया और उसके बाद बिल्कुल आखिरी 1959 के अंदर अलास्का उनचासवीं नंबर की और हवाई पचासवें नंबर की अमेरिकन रियासत है जिसने कि 1959 में अमेरिका को ज्वाइन किया। तो ये मैंने आपको पूरा का पूरा जो है वो एक्सपेंशन, westward Expansion और पूरा का पूरा जो है वो Sense of destiny समझाने की कोशिश करी। आई होप कि आपको ये समझ आएगा। Thank you very much.